सो हे guys आप सभी का एक और न्यू और धमाकेदार वीडियो में स्वागत है, क्योंकि इस वीडियो में आपका भाई आपको बहुत सारी जानकारी बताने वाला है। जैसे कि ये देखो, आज से 24 दिन के बाद में गेम में कुछ धमाका होने वाला है, क्योंकि 24 दिन के बाद में नेक्स्ट गोल्ड रॉयल चेंज होने वाला है, नेक्स्ट वेपन रॉयल चेंज होने वाला है, नेक्स्ट डायमंड रॉयल चेंज होने वाला है, और मैजिक क्यूब एक्सचेंज स्टोर भी अपडेट होगा, एफएफ टोकन एक्सचेंज स्टोर भी अपडेट होगा, गिल्ड टोकन एक्सचेंज स्टोर भी अपडेट होगा। क्योंकि एक जून 2023 को ओबी फोर्टी का अपडेट आने वाला है, तो ओबी फोर्टी अपडेट के दिन हमारे गेम में कौन कौन से नए नए रिवॉर्ड ऐड होने वाले हैं, इस वीडियो में सारी जानकारी मैं आपको बताने वाला हूं। एंड यार ये जो ओबी फोर्टी का अपडेट आ रहा है ना, ये अभी तक का सबसे स्पेशल अपडेट होने वाला है, क्योंकि इस अपडेट की गरेना free fire ने अभी से हाइप बनाना स्टार्ट कर दिया है। जैसे कि ये तो 100% कंफर्म कर दिया है कि हमारे गेम के अंदर इलाइट आलोक कैरेक्टर आने वाला है, और ये वाला कैरेक्टर free fire के इतिहास का सबसे खतरनाक कैरेक्टर रहने वाला है। तो इलाइट आलोक कैरेक्टर की एबिलिटी क्या है ये मुझे हंड्रेड परसेंट कंफर्म पता चल चुकी है, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
एंड यार ये देखो, हेडशॉट किंग एफएफ ने कमेंट किए आई मिस कलहारी। सो जैसे ही गरेना free fire ने वाला कमेंट पड़ा, गरेना free fire ने कलहारी मैप को बीआर और सीएस मोड में रिटर्न कर दिया। ओपी रहा ने कमेंट किए, यार levelling up in booyah pass is so slow. So Garena free fire ने बुया पास में इंप्रूवमेंट्स किया, हमको ईएक्सपी बोनस दिया, जिससे अब हमारा बुया पास में लेवल इजीली बढ़ते रहता है। फैट बैटमैन ने कमेंट किए, bring back the mystery shop. So Garena free fire ने मिस्ट्री शॉप के इवेंट को भी बैक कर दिया। सो गरेना free fire ने इस वाली पोस्ट के नीचे बोला है कि आप लोग जो बोलोगे हम लोग सुनेंगे, your voice matter, और आप लोग जो भी फीडबैक दोगे वो हमारे गेम के अंदर आएगा। सो जल्दी जल्दी बता दो। सो यहाँ पर बहुत सारे प्लेयर्स ने कमेंट किए हैं, bring back the diamonds which we get by watching ads, I really miss glider, can Garena back glider at least in classic please, now please bring back lobby tree diamonds. So एक जून 2023 को ओबी फोर्टी का अपडेट आ रहा है ना, तो गरेना free fire बहुत दिनों से प्लान कर रहा है कि old training ground, glider, watching ads and earn diamond वाला इवेंट रिटर्न लाया जाए। तो ओल्ड free fire, वो जो हमारे गोल्डन डे थे, उस गोल्डन डे की वाइब फीलिंग को रिटर्न लाने के लिए गरेना free fire इस ओबी फोर्टी अपडेट के दौरान कौन कौन से नए नए चेंजेस करने वाला है, सारी जानकारी इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। लेकिन उसके पहले आप सभी लोग कमेंट में ये बताओ कि आपको ओल्ड free fire याद आता है, आप लोग मिस करते हो? अगर करते होंगे तो इस वीडियो को लाइक करके जरूर बता देना। देखते हैं कौन कौन ओल्ड free fire को मिस करता है, अगर नहीं करते होंगे तो कमेंट बॉक्स में बता देना। तो अभी हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की ओर।
मजा आया।
एंड यार अब ये देखो, ये है 12 मई को आने वाले प्रोजेक्ट क्रिम्सन इवेंट का स्पेशल इंटरफेस, और इस स्पेशल इंटरफेस का पीक डे रहेगा 20 मई को। और इस पूरे स्पेशल इंटरफेस के दौरान हम सभी को ओरियन कैरेक्टर और ओरियन कैरेक्टर का डिलक्स बंडल बिल्कुल फ्री में मिलने वाला है। अब आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा कि कैसे फ्री में मिलेगा, तो इस स्पेशल इंटरफेस में हम लोगों को ऊपर कॉर्नर पर देखो वाली टोकन देखने मिलेगी, गेम खेलने पर और कुछ मिशन डेली मिशन कंप्लीट करने पर वाली टोकन मिलेगी, और इस टोकन से हम लोगों को लेवल अप करना पड़ेगा। तो यहाँ पर चार बॉक्स है, जैसे चौथा बॉक्स मिलेगा गोल्डन कलर का, हम सभी को ओरियन कैरेक्टर और ओरियन कैरेक्टर का बंडल इस क्रिम्सन इवेंट से मिल जाएगा। सो 12 मई को यह वाला इवेंट हमारे गेम में आने वाला है, कैसे कंप्लीट करना है ये तो मैंने आपको बता दिया। I hope आप सभी को वाली जानकारी अच्छी लगी होगी। तो अभी हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की ओर।
तो यार अब मैं आप सभी से एक क्वेश्चन भी पूछने वाला हूँ और एक अपडेट भी बताने वाला हूँ। और ये जो क्वेश्चन है ना, ये मैं नहीं, गरेना free fire ने खुद हमसे पूछा है। ये देखो उन्होंने लिखा है vote now for your favourite item. यहाँ पर चार फिस्ट की स्किन है। पहली है क्यो फिस्ट, दूसरी है मिथोस फिस्ट, तीसरी है बोन फिस्ट और चौथी है फिस्ट बम्प। और ये पूछा है कि इनमें से फेवरेट वन कौन सी है। आपको इन चारों में से कौन सी फेवरेट लगती है कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना। एक लगती है, दो लगती है, तीन लगती है, चार लगती है, क्योंकि आने वाले समय में हो सकता है कि गरेना free fire यहाँ से कोई एक फिस्ट की स्किन हमें फ्री में दे दे, क्योंकि गरेना free fire है तो भाई कुछ भी पॉसिबल हो सकता है। क्योंकि ये वाला आर्टिकल भी निकल कर आ चुका है और गरेना free fire ने जैसे ये वाला आर्टिकल के बारे में उन्हें पता चला होगा तो गरेना free fire ने डायमंड रॉयल और इंक्यूबेटर रॉयल को हमारे गेम से हटा रही है। तो समझ रहे हो ना, कुछ भी पॉसिबल हो सकता है। और फिस्ट की अपडेट से और एक अपडेट मुझे याद आई कि प्रोजेक्ट क्रिम्सन इवेंट के स्पेशल इंटरफेस में ये देखो स्कॉर्पियो रिंग नाम का एक इवेंट आने वाला है, जहां पर हम सभी को स्कॉर्पियो की थीम पर बेस्ड स्कॉर्पियो ग्रेप्स की वाली फिस्ट की स्किन देखने मिलेगी, जो कि रेड कलर के एनिमेशन पर होने वाली है। और हाँ, जो मेरे रेगुलर व्यूअर है उनको तो पता होगा इस वाले आर्टिकल के बारे में, और जिसको नहीं पता होगा ये वाला जो थंबनेल देख रहे हो ना, ये वाला वीडियो जाकर के देख लेना इस वीडियो को पूरा देखने के बाद में। तो यार इस वीडियो में फिस्ट की स्किन से रिलेटेड इतनी जानकारी है। तो अभी हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की ओर। तो यार अब आता है इस वीडियो का सबसे फनी वाला पार्ट, क्योंकि क्योंकि अब मैं आपको बताने वाला हूँ free fire की मजेदार वाली मीम।
चल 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 चल।
अरे कौन कहता है free fire खेलने वाली लड़कियां धोखा देती है। वो एक साथ में चार चार बेस्ट फ्रेंड प्लस एक दो बॉयफ्रेंड को हैंडल करने का टैलेंट रखती है।
भाई इसने तो खड़ी बेइज्जती कर दी है लड़कियों की जो गेम खेलती है। बाय the way ये तो मीम है, लेकिन भाई की बात मेरे दिल को छू करके चले गई, क्योंकि यार गेम की लड़कियां बहुत गंदा काटती है।
बेकार है भैया, मैं तो टूट गया।
और भाई ने जो जो बोला वैसे ही होता है, मैं इससे हंड्रेड परसेंट एग्री हूँ। और जो लड़कियां ऐसी नहीं होती, सिर्फ गेम खेलती है, उसको मेरा प्रणाम। एंड I hope आप सभी को वाली मीम समझ में आई होगी, रिलेट लगी होगी। तो वीडियो में थोड़ा और आगे बढ़े उसके पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से कर दो। अगर कर दिए होंगे तो भाई तह दिल से एकदम हार्दिक हार्दिक पांड्या वाला शुक्रिया। और चैनल पर नए हो तो इसी अमेजिंग और प्यारी सी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो चलिए वीडियो में थोड़ा और आगे बढ़ते हैं।
बात तो सही है।
तो यार आइए फाइनली अब मैं आपको बताने वाला हूँ ओबी फोर्टी अपडेट के बारे में। तो यार ये देखो एक भाई ने कमेंट किए हैं, भाई फेसबुक से गूगल में ट्रांसफर होने वाला सिस्टम कब आएगा? तो एक्चुअली में ये भाई बात कर रहे हैं मल्टी बाइंडिंग सिस्टम के बारे में, क्योंकि ये वाला system OB thirty eight update के दौरान ही आने वाला था। ये वाला एक चेंजेस होने वाला था और दूसरा था log out from all devices वाला। तो log out from all devices वाला सिस्टम तो हमारे गेम में आ चुका है, लेकिन मल्टी बाइंडिंग वाला फीचर अभी तक हमारे गेम में नहीं आया। लेकिन free fire के जितने भी सर्वर है उनमें से मैक्सिमम सर्वर में वाला फीचर आ गया है, जिसमें जिनका अकाउंट फेसबुक से रहता है वो गूगल में भी ट्रांसफर कर सकते हैं, गूगल में है तो फेसबुक में ट्रांसफर कर सकते हैं। तो ये वाला जो चेंजेस है ना हमारे गेम के अंदर आ सकता है ओबी फोर्टी अपडेट के दौरान। अगर ओबी फोर्टी अपडेट के दौरान नहीं आया तो समझ लेना कि जब free fire unban होगा उसके बाद में हमारे गेम के अंदर ये वाला चेंजेस आएगा। और जैसे ही ये वाला चेंजेस हमारे गेम के अंदर आएगा तब हम लोगों को मल्टी बाइंडिंग करने पर फ्री में रिवॉर्ड्स भी मिलेंगे। सो I hope आपको ये पता चल गया ना कि ये वाला चेंजेस ओबी फोर्टी अपडेट में आएगा या फिर free fire unban होगा तब आएगा। I hope आप सभी को वाली जानकारी अच्छी लगी होगी। तो अभी हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की ओर।
ए
ए, रहा नहीं जाता तड़प ही ऐसी है ना।
तो यार आइए, अब मैं आपको बताने वाला हूँ एफएफ टोकन एक्सचेंज स्टोर के बारे में कि 1 जून 2023 को एफएफ टोकन एक्सचेंज स्टोर में कौन कौन से नए नए बंडल ऐड होने वाले हैं। तो तीन बंडल की लीक्स निकल कर आई है। पहला बंडल है बनी इन डिस्गस बंडल, ये वाला फीमेल का बंडल है। दूसरा बंडल है स्मार्ट इन ग्रीन बंडल और जो तीसरा बंडल है उसका नाम है पांडा पैजम्स बंडल। ये वाले बंडल का पूरा सेट हमारे एफएफ टोकन को एक्सचेंज करने वाले स्टोर पर आ सकता है क्योंकि बहुत सारे सर्वर पर अवेलेबल है। तो ये तीन बंडल की लीक्स निकल कर आई थी। और मैजिक क्यूब एक्सचेंज स्टोर में एक जून दो के दिन बीस नए बंडल ऐड होने वाले हैं। तो बीस नए बंडल में कुछ बंडल की लिस्ट निकल कर आई है। पहला बंडल है लोटस ब्लेंडर बंडल, दूसरा है न्यू एवरग्रीन बंडल, तीसरा है लॉलेस बंडित बंडल, चौथा है magma bionic bundle. And leak ये भी मिली है कि कुछ गन की स्किन भी मैजिक क्यूब एक्सचेंज स्टोर में अपडेट होने वाली है, लेकिन गन की स्किन अपडेट होने के चांसेस 80 परसेंट है क्योंकि गरेना free fire के मॉडरेटर का साबुन स्लो है, इसलिए हो सकता है कि थोड़ा धीमे चेंजेस दे, लेकिन मैजिक क्यूब एक्सचेंज स्टोर में गन की स्किन हमारे इंडियन सर्वर पर ज़रूर देखने मिलेगी आने वाले समय में। और नेक्स्ट डायमंड रॉयल में ये वाला लीक्स के हिसाब से रेट्रो एवरग्रीन बंडल देखने मिलेगा। एंड बचा नेक्स्ट गोल्ड रॉयल और वेपन रॉयल की अभी तक कोई लीक मिली नहीं है। वेपन की लीक ये मिली है कि आने वाले ओबी फोर्टी अपडेट में हम लोगों को ये वाली वेपन की स्किन देखने मिलेगी, जिसमें कोकरेको वाली स्किन है। एक ऐसी स्किन है जिसमें केली ऊपर बैठी हुई है, एनिमल पैंथर वाली स्किन है, ऐसी बहुत सारी स्किन ऐसी है जो कि ओबी फोर्टी अपडेट के दौरान आने वाली है। एंड गरेना free fire ने एक सर्वे में ये देखो हमसे ये पूछा है कि क्लॉक टावर के ऊपर एक हवा महल लाना चाहिए या फिर नहीं लाना चाहिए, और ये कोई एडिटेड फ़ोटो नहीं है। गरेना free fire ने खुद एक सर्वे में पूछा था और उस वाले सर्वे में मैंने भी पार्टिसिपेट किया था। तो हो सकता है कि आने वाले समय में Garena free fire futuristic type का कोई डिज़ाइन करे, तो हो सकता है कि क्लॉक टावर के ऊपर और एक हमको कोई हवा महल टाइप का देखने मिल जाए, जहाँ पर बहुत ज्यादा फाइट हो। गरेना free fire game में रस को बढ़ाने के लिए शायद ऐसा अपडेट ला सकता है। सो अगर ऐसी कोई अपडेट आ जाएगी तो भाई मजा ही आ जाएगा। और हाँ, मजे से याद आया, अब मैं आपको बताने वाला हूँ इलाइट डीजे आलो कैरेक्टर के बारे में, क्योंकि ये वाला कैरेक्टर ओबी फोर्टी अपडेट में आ रहा है और गरेना free fire ने इसका जो लुक है ना ये भी फ्यूचरिस्टिक टाइप से डिजाइन किया है। अब बात कर लेते हैं इस कैरेक्टर की एबिलिटी के बारे में। तो एक फोटो निकल कर आई है जहां पर एक ऑरा बना हुआ है, एक सर्कल बना हुआ है, सर्कल के बीच में एक म्यूजिक वाला आइकॉन है और म्यूजिक वाला आइकॉन हमारे गेम में रिप्रेजेंट करता है हीलिंग को लेकर के, मतलब कि एक सर्कल बनेगा, सर्कल के अंदर अगर हमारा कोई फ्रेंड रहेगा फिर हम खड़े रहेंगे तो हम लोगों को शायद एचपी मिलेगी, ऐसा कुछ कैरेक्टर की एबिलिटी होने वाली है। मतलब ये तो कंफर्म है कि डीजे आलो कैरेक्टर की एबिलिटी से पांच गुना ज्यादा खतरनाक एबिलिटी रहने वाली है। सो जैसे ओबी फोर्टी अपडेट का एडवांस सर्वर आएगा, इसका यूज करके हम लोग गेम में देखेंगे तब मैं आपको बता दूंगा, और आप लोग कैसे डाउनलोड कर पाओगे ये भी मैं आपको बता दूंगा। तो यार इस वीडियो में इतनी ही जानकारी रखते हैं, अगर आपको कुछ पूछना होगा तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। तो यार मिलेंगे।